दोस्तों, कुछ ही दिनों में आने वाली है Diwali और Diwali पे घर को सजाते हैं हम, कभी दिया से, कभी मोमबत्ती से, किसी चीज़ से। तो आज हम दिया के माध्यम से एक सजाएंगे और ऐसा सजाएंगे कि चाहे आंधी आए चाहे तूफान, आपका जो सजावट है वो बुझने वाला नहीं है। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों, यहाँ दिए ले लेने हैं जो आपको घर में भी यूज होते हैं Diwali में। तो मैं यहाँ पाँच लिया हूँ, आप दस बीस जितना आपको ज़रूरत है उतना हिसाब से, बस एक सैंपल के लिए आपको ये दिखाया जा रहा है। तो मैं पाँच दिए ले रहा हूँ और पाँच दिए को अब क्या करना है, यहाँ पेचकस या आपके पास ड्रिल मशीन है तो ड्रिल से, लेकिन मेरे पास ड्रिल नहीं है तो मैं इसी पेचकस से ही इसका इनमें होल करूँगा। यहाँ पे हमको होल करना है तो पेचकस को यहाँ ऐसे रख के और ऐसे गोल गोल ऐसे हमको कुछ देर तक, बहुत ज़्यादा देर तक, बहुत ज़्यादा तेज़ी से नहीं दबाना है, नहीं तो ये फूट जाएगा। बहुत स्लोली स्लोली प्यार से इसको आप ऐसे घुमाते रहेंगे घुमाते रहेंगे और ये अभी इसका होल बन जाएगा। देखिए यहाँ इस तरह से सुराख बना लेना। अब मैं यहाँ इसके बगल में यहाँ ठीक एक दूसरा सुराख भी बना लेता हूँ। तो देखिए यहाँ मैं दो सुराख कर लिया हूँ। अब इस तरह से आपके पास जितने दिए हैं, पाँच दिए, दस दिए, बीस दिए, जितने हैं सब में इस तरह से सुराख कर लेना है। तो आइए चलिए फटाफट हम इसमें सारे में सुराख इस तरह से बना लेते हैं। तब देखिए मैं यहाँ सारे दिए में यहाँ सुराख बना लिया हूँ इस तरह से। अब हम इसको साइड कर देते हैं। अब हमको लेना है ये glue gun pipe. Glue gun pipe को लेना, मेरे पास पाँच दिए हैं, आपके पास जितने दिए होंगे उतने टुकड़े करने हैं। तो मैं पाँच टुकड़े यहाँ करता हूँ। तो देखिए इस तरह से मैं इतना बड़ा यहाँ एक साइज इतना बड़ा यहाँ काट रहा हूँ। तो दोस्तों बड़ा बड़ा काटने के बाद देखिए इस तरह से था और इसको फिर तिरछा ऐसे इसको हम काट लिए हैं। इस तरह से आपको काट लेना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ हम लेंगे R G B L E D है मेरे पास। आप इसमें लाल या पीला, पीला अगर लगाएंगे तो और अच्छी रोशनी होगी। तो मैं यहाँ, मेरे पास पीला नहीं इस समय, इसलिए R G B L E D का प्रयोग कर रहा हूँ। तो R G B L E D इसका होता है बड़ा वाला प्लस और छोटा वाला माइनस। इसको हमें फिट करना है इसमें, लेकिन इससे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ इस ग्लू गन पाइप में आयरन से यहाँ इस तरह से गर्म करेंगे और जब ये गर्म हो जाए तो एक बल्ब उठा के यहाँ इसमें ऐसे लगा देंगे। तो इस तरह से सभी में हमको बल्ब को लगा लेना है। तो आइए चलिए फटाफट मैं सब में लगा लेता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैं देखिए सभी में एलईडी बल्ब को लगा लिया हूँ। अब हमें क्या करना है, यहाँ देखिए इसका बड़ा वाला प्लस है और छोटा वाला माइनस। तो सारे दियों में इस तरह से कुछ हमको लगाना है। जैसे यहाँ प्लस हम इधर करते हैं और माइनस यहाँ, और यहाँ हम इसको ऐसे सेट कर लेंगे। और क्योंकि ये बड़ा वाला प्लस है इधर वाला और ये माइनस है। देखिए फिर से दिखा देते हैं, यहाँ देखिए प्लस है और वो माइनस, तो प्लस को हम इधर रखे हैं और माइनस को इधर, तो हम एक टांग को इधर इधर कर देंगे और एक टांग को इधर, ठीक है। इस तरह से हमको नीचे वाला प्लस है और ऊपर वाला माइनस। अब सारे दियों में इसी तरह से हमको लगा लेना है। अब अगर आपके पास ग्लू गन है तो ग्लू गन से इसको हल्का हल्का जाम कर दीजिए, नहीं तो आयरन यहाँ रखेंगे और हल्का सा पिघला के बस ये इसमें यहाँ देखिए फिक्स कर देना है। ऐसे जब पिघल के ये मिट्टी में पड़ेगा तो यहाँ ये जाम कर देगा। इस तरह से सारे दिए में सारे ग्लू ग्लू को इस तरह से चिपका देना है। देखिए इस तरह से हमें चिपका देना है। अब यहाँ देखिए सारे हमारे जो ग्लू हैं ये चिपक गए हैं, सारे बत्तियाँ हमारी लग चुकी हैं। अब हमें इसको करना है कनेक्शन। तो कनेक्शन के लिए मैं दो वायर ले रहा हूँ, एक ब्लैक और एक येलो। देखिए दो दो वायर मैं ले रहा हूँ, एक येलो और एक ब्लैक। येलो को बनाएंगे प्लस और ब्लैक को बनाएंगे माइनस। अब यहाँ वायरिंग करने के लिए जैसा कि ये इधर वाला प्लस है, ये वाला माइनस है, तो हमको यहाँ पीला वाला प्लस पे लगाना है। यहाँ इस तरह से इसको जोड़ देंगे और ये माइनस पे जोड़ देंगे। अब हमें क्या करना है, एक दूरी आप बना लेंगे, आधा फीट एक फीट जो आपको अच्छा लगे उतना दूरी पे, क्योंकि यहाँ सेट जो है बहुत यहाँ कम जगह है, इसलिए मैं थोड़ी थोड़ी दूरी पे इसको सेट कर रहा हूँ। यहाँ से फिर ऐसे वायर इस तरह से हल्का सा छील लेंगे इसको, इसका जो प्लास्टिक है वो हटा लेंगे और ये प्लस का भी हटा लेते हैं। देखिए इस तरह से। और दूसरे दिए को हमें यहाँ प्लस पे प्लस और माइनस पे माइनस पे जोड़ना है। सारे जो हमारे जो ये बल्ब हैं वो पैरेलल में ही जुड़ेंगे। यहाँ सारे बल्ब हमको पैरेलल में जोड़ना है, एक दूसरे के पैरेलल में रहना चाहिए। तो आइए मैं यहाँ फटाफट सभी दियों में कनेक्शन कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ सारे दियों में कनेक्शन हो चुका है और सारे एलईडी हमारे पैरेलल में जोड़े गए हैं। अब मैं यहाँ से एक वायर यहाँ से कट करता हूँ और कट करके यहाँ मैं एक स्विच लगाऊंगा। यहाँ कट करके और यहाँ एक स्विच मैं इस तरह का एक स्विच उपयोग यहाँ जोड़ूंगा। तो स्विच को जोड़ने के लिए मेरा जो प्लस है, ये प्लस को एक स्विच के एक पॉइंट पे हमको जोड़ देना है इस तरह से। और जो दूसरा वायर अब यहाँ हम जो कटा हुआ है स्विच के दूसरे भाग पे हमको जोड़ देना है। ये जुड़ गया। अब मैं यहाँ से देखिए यहाँ से इतना बड़ा मैं तार कट कर लेता हूँ। ये कट करके और मैं यहाँ यहाँ पे एक मैं यहाँ रेजिस्टेंस लगाना चाहता हूँ इस एलईडी के प्रोटेक्शन के लिए कि जो हमारा एलईडी जल्दी ख़राब ना हो। तो एलईडी को भी सॉरी यहाँ रेजिस्टेंस को भी इसमें जोड़ लेते हैं इस तरह से।
दोस्तों रेजिस्टेंस में कोई भी प्लस और माइनस नहीं होता, आप किसी भी ओर से इसको जोड़ सकते हैं। अब यहाँ मैं लूँगा एक बैटरी, लिथियम बैटरी, जो इसका वोल्टेज होता है तीन दशमलव सात वोल्ट। तो ये जो प्लस हमारा बना हुआ है इसके प्लस पे जोड़ेंगे और जो काला वाला है माइनस, इसको यहाँ माइनस पे जोड़ेंगे। तो आइए मैं दोनों को जोड़ लेता हूँ। तो भाई यहाँ मेरा सारा चीज़ सेटअप हो चुका है। मैं यहाँ सेल भी लगा दिया हूँ। तो सेल को मैं यहाँ रख देता हूँ और अब मैं स्विच को यहाँ से ऑन करता हूँ। अभी स्विच को ऑन करता हूँ। अभी देखिए सारा एलईडी हमारा जलने लगा। अब हम आपको लाइट बुझा के फिर इसकी रोशनी दिखाता हूँ। सारे लाइट बुझा दिया जाए। अब देखिए दोस्तों, चूँकि ये मल्टी कलर है इसलिए सारे कलर इसमें जलेंगे। अगर यही हमारा कोई एक कलर होता, पीला कलर होता तो केवल पीला जलता, लेकिन यहाँ मेरा मल्टी कलर है इसलिए सारे कलर इसमें ग्लो हो रहे हैं। तो मैंने सारे लाइट को फिर ऑन कर दिया है। दोस्तों इस तरह से आप थोड़ा ज़्यादा दिया जब लगाएंगे, ज़्यादा दिया लगा के ज़्यादा बत्तियाँ लगाएंगे तो आपको और मज़ा आएगा। तो दोस्तों ये लाइट बना के ये दिया वाला और Diwali में decoration के लिए आप लगा सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत लगेगा। क्योंकि ये कैमरे में आप देख रहे हैं, जब इसको दूर से देखेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।